तो आइए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं। हम आज एक नया चैप्टर रिवाइज करेंगे। चैप्टर का नाम है क्या? Capital and revenue item, right? Capital and revenue items. ये चैप्टर क्यों बनाया गया, इसका, इसके पहले का बैकग्राउंड पहले समझिएगा। तो हम बात करें, जब हम बनाते हैं ट्रेडिंग एंड पीएल अकाउंट, क्या बनाते हैं? उसके अंदर में हम लोग रिकॉर्ड करते हैं केवल अपने रेवेन्यू आइटम्स को, जैसे जो हमारा रेवेन्यू रिसिप्ट होता है या जो हमारा रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है, उन्हीं आइटम्स को हम लोग रिकॉर्ड करते हैं। Sir what is revenue, I will tell you later, but इतनी बात समझो कि जब हम ट्रेडिंग पीएल बनाते हैं तो फिर हम कौन से आइटम्स को रिकॉर्ड करते हैं? रेवेन्यू आइटम्स को रिकॉर्ड करते हैं। जब हम बैलेंस शीट बनाते हैं उसके अंदर में कैसे आइटम्स आते हैं हमारे? Capital आइटम। कैसे आइटम्स आते हैं हमारे? तो ये बहुत जरूरी है हमें समझना, डिफरेंशिएट करना कि क्या रेवेन्यू आइटम्स है और क्या capital आइटम्स है, क्योंकि रेवेन्यू आइटम्स कहां पर आएगा आपका? ट्रेडिंग पीएल में, और capital आइटम्स कहां पर आएगा स्टूडेंट्स आपका? बैलेंस शीट के अंदर में आएगा, right. Very important chapter of your class 11th, theory है बट वेरी इंपॉर्टेंट थ्योरी, तो बहुत ध्यान सुनिएगा। तो आपने ये देखा कि दो टाइप के आइटम्स होते हैं, एक होता है ट्रेड रेवेन्यू आइटम्स और एक होता है capital आइटम। तो अब हम बात करें, हमें पैसा मिलता भी और हम पैसे का खर्चा भी करते हैं, एक्सपेंडिचर भी करते हैं। तो जब मिलता है तो फिर उसको आप कहते हो रिसिप्ट, और जब आप खर्चा करते हो तो फिर आप उसे कहते हो एक्सपेंडिचर। तो इस हिसाब से आपका रेवेन्यू रिसिप्ट हुआ और capital रिसिप्ट हुआ, और खर्चे में क्या हुआ? रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और capital एक्सपेंडिचर। अब आप समझ रहे हैं नहीं समझ रहे? There are two kinds of receipts. Receipt मतलब जो पैसा मिल रहा है, that is called as receipt. Expenditure मतलब जो हम पैसा खर्चा कर रहे हैं, जो हम पे कर रहे हैं एक तरीके से लेमन लैंग्वेज में, वो क्या हुआ? एक्सपेंडिचर। तो रेवेन्यू रिसिप्ट क्या हुआ और capital रिसिप्ट, दो टाइप के रिसिप्ट्स, दो टाइप के, क्या? रेवेन्यू रिसिप्ट और वैसे ही करके एक्सपेंडिचर भी दो टाइप का, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर और दो टाइप के एक्सपेंडिचर, राइट। तो इस बेसिस पर हम लोग यहां पर बाइफर्केशन करेंगे, इस बेसिस पर हम लोग ये समझेंगे। अब हम लोग ये समझते हैं कि रेवेन्यू आइटम्स और capital आइटम्स के बीच में आपस में डिफरेंस क्या क्या होता है। तो रेवेन्यू वर्ड का मतलब होता है students recurring in nature. Revenue word का मतलब क्या होता है? रिकरिंग का मतलब क्या हुआ? जो कि बार बार होता रहे।
जबकि जो हमारा capital आइटम्स होता है ना, वो कैसे आइटम्स होते हैं? नॉन रिकरिंग। जैसे अगर मैं बात करूं अपने किसी एक्सपेंस की, तो सैलरी, क्या सैलरी हर साल बार-बार हम देते रहते हैं? क्या हम गुड्स का परचेज का खर्चा हर साल बार-बार हम करते रहते हैं? राइट, इधर आ जाइए। हाँ, क्या हम गुड्स को बार-बार हर साल खरीदते हैं बेचने के लिए? यस या नो? करते हैं कि नहीं करते हैं? राइट। तो अच्छा, रिपेयर होता रहता है एक साल भर में तो हो ही, होता ही रहता है। अच्छा, लैपटॉप, मैंने लैपटॉप अपने बिजनेस में खरीदा, क्या आपको लगता है हर साल हम लैपटॉप खरीदते होंगे? नहीं, एक आध लैपटॉप खरीद लिए एक बार में तो फिर वो तीन चार साल तक चलता है, कंटिन्यूएशन में चलता है, राइट। तो capital एक्सपेंडिचर क्या हुआ? ऐसा एक्सपेंडिचर जो कि नॉन रिकरिंग इन नेचर है, जो कि आप बार-बार नहीं करते। और रेवेन्यू कैसा एक्सपेंडिचर हुआ? ऐसा एक्सपेंडिचर जो कि आप हर साल करते हो, बार-बार होता रहता है ये एक्सपेंडिचर। ये एक्सपेंडिचर कैसा एक्सपेंडिचर कहलाएगा आपका? Revenue expenditure, right. Capital expenditure वो एक्सपेंडिचर जो कि नॉन रिकरिंग है, मतलब बार-बार नहीं होगा। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर वो एक्सपेंडिचर जो कि रिकरिंग है, जो कि आपका बार-बार होता रहेगा, राइट। और एग्जांपल्स और डिफरेंस के पॉइंट समझिएगा। जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर्स होते हैं हमारे, इनका benefit is derived over one year. इसका जो बेनिफिट होता है आपको, वो आपको कितने समय में मिल जाता है? एक साल के अंदर अंदर में आपको मिल जाता है। इससे, इससे होने वाला जो फायदा है वो आपको कितने पीरियड में मिल जाता है? एक साल के पीरियड में आपको मिल जाता है। ये क्या कहलाता है आपका? रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, राइट। जैसे मैंने कहा रिपेयर हर साल साल भर पर कराना पड़ेगा, कुछ ना कुछ रिपेयर, कुछ ना कुछ खराब होता रहेगा चीजें। Let's take an example of your bike, let's take an example of any electronic items जो कि खराब होती रहती है, हर साल कुछ ना कुछ रिपेयरिंग मांगती है कि नहीं मांगती है? मांगती है। तो क्या उस रिपेयर का जो बेनिफिट अपने को एक साल तक ही डिराइव हो जाता है? यस, आपको पता है कि हर साल उसका रिपेयर कुछ ना कुछ कराना है, या हो सकता है हर महीने कुछ ना कुछ रिपेयर कुछ कराना हो, but not more than 1 year. एक साल के अंदर अंदर में आपको उसका बेनिफिट मिल जाएगा। जबकि capital में आपको क्या होता है, बेनिफिट आपको लंबे समय तक मिलता है, लॉन्ग टर्म तक मिलता है, मोर देन 1 ईयर तक मिलता है। इनफैक्ट कह सकते हैं आप 3 टू 5 इयर्स तक मिलता है या 5 इयर्स एंड अबव मिलता है, राइट। तो benefit is derived in more than 1 year.
फिर अगर बात करें हम लोग अगले पॉइंट की, तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर्स हमारे वो एक्सपेंडिचर्स होते हैं, रेवेन्यू आइटम्स हमारे वो आइटम्स होते हैं जो कि आप इनकर्ड करते हैं on maintaining the capacity of a business या asset, but these are incurred on increasing the capacity of a business या एसेट। जैसे फॉर एन एग्जांपल बाइक का एग्जांपल लेते हैं। मेरी बाइक खराब चलने लगी, इसके लिए मैंने बाइक को एक second, just give me a moment, तो अगर मेरी बाइक खराब चलने लगी और मैंने अपनी बाइक को बनवाया, रिपेयर करवा लिया, कैसा खर्चा? Revenue expenditure. मगर आप समझना, मैंने मेरी बाइक में ऐसा कोई डिवाइस लगवा लिया जिससे कि उसकी फ्यूल एफिशिएंसी बढ़ गई। समझिए, वो पहले 40 किलोमीटर की एवरेज देता था, अब वो 50 किलोमीटर की एवरेज देता है, या उसकी स्पीड बढ़ गई, तो क्या उसकी एफिशिएंसी बढ़ रही है? ठीक है, उसकी कैपेसिटी बढ़ रही है, यस, तो फिर वो कैसा खर्चा हुआ? Capital expenditure. बात समझ में आ रहा है कि नहीं? जनरली हम एक और पॉइंट से इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं। ये जो अमाउंट होता है ना, ये अमाउंट एक आपका कभी-कभी जो डिफ्रेंसिएशन होता है ना कि ये capital एक्सपेंडिचर है या, आ, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है, it depends upon the amount of expenditure as well. It depends upon the amount of expenditure. मतलब जो आपने खर्चा कराया है, खर्चा किया है बेसिकली, उसके भी वैल्यू पर, उसके भी अमाउंट पर डिपेंड करता है कि वो खर्चा कैसा है, रेवेन्यू है या फॉर एग्जाम्पल जैसे सपोज करो कि अगर मैंने पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार रुपये खर्चा किया है तो it might be considered as revenue, but मैंने पचास हज़ार, एक लाख, पाँच लाख, तो ऑब्वियसली क्या से खर्चा हो जाएगा ये कैपिटल एक्सपेंडिचर। कि हम मान के चलेंगे जो पचास हज़ार, एक लाख रुपए का जो खर्चा किए, जो पाँच लाख रुपए जो खर्चा किए, उसका बेनिफिट केवल एक साल में नहीं मिलेगा, वो भी एसेट पे डिपेंडेबल है। कभी-कभी देखो ये कैपिटल और रेवेन्यू किसी एक चीज पर डिफाइंड नहीं है, ये अलग-अलग पैरामीटर्स पर डिफाइंड है। जैसे एक एग्जांपल के तौर पर ये समझते हैं, मेरे लिए लैपटॉप एक कैपिटल एक्सपेंडिचर है, मगर जिसकी दुकान लैपटॉप की है उसके लिए लैपटॉप कैसा एक्सपेंडिचर है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। क्यों रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है? क्योंकि वो लैपटॉप को हर साल बार-बार खरीदेगा, बेचेगा, खरीदेगा, बेचेगा, तो उसके लिए लैपटॉप कैसा एक्सपेंडिचर है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है। जबकि मेरे लिए लैपटॉप कैसा एक्सपेंडिचर है। आई होप समझ में आ रहा है बात, बात क्लियर हो रहा है कि नहीं? तो basically it depends on many factors, not a single factor can determine कि ये खर्चा कैसा एक्सपेंडिचर है, राइट। सो इसीलिए मैंने कहा कि एक और पॉइंट ये भी आता है कई के बार डिटरमाइन करने में कि जो अमाउंट ऑफ एक्सपेंडिचर है वो भी डिटरमाइन करता है कि ये खर्चा कैसा है। आइए देखते हैं क्या-क्या पॉइंट्स आपने को लिखे हुए हैं यहाँ पर, ठीक है। तो पर्पस, जैसे देखिए इसका पर्पस क्या होता है कैपिटल एक्सपेंडिचर का, it is incurred for the acquisition या erection of fixed assets for use in the business. जैसे मैंने बताया कि कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए, तो वही पॉइंट यहाँ पे लिखा हुआ है कि किस पर्पस से, क्या पर्पस से, किसी एसेट को खरीदने के लिए, या जब तक वो एसेट खरीद करके यूज ना होना स्टार्ट हो जाए। जैसे इरेक्शन मतलब क्या होता है, इरेक्शन का मतलब होता है कि जब आप एसेट को, आ, कहीं पर फिक्स कर रहे हैं, जैसे लैपटॉप है यहाँ पर, अब मैंने लैपटॉप को यहाँ पर फिक्स करवाने के लिए इसके अंदर में फर्नीचर खरीदा या इसके अंदर में कुछ और चीजें लगा दिया, दिस इज व्हाट इरेक्शन। तो किसी भी एसेट को खरीदने या उसकी इरेक्शन में जो भी खर्चा होता है वो सब कुछ खर्चा कैस-, कैसे क्लासिफाइड होता है, कैपिटल एक्सपेंडिचर। जबकि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या होता है, जो हम लोग day to day running business में, जैसे सैलरी हो गया, एक्सपेंस हो गया, ये सब के सब खर्चे हमारे कैसे एक्सपेंडिचर्स हैं, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर्स हैं। अर्निंग कैपेसिटी, हमारा जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है वो हमारी अर्निंग कैपेसिटी को और बढ़ाता है, जबकि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हमारी अर्निंग कैपेसिटी को मेंटेन करता है, पीरियड। ये एक साल के अंदर अंदर में इसका बेनिफिट होता है, जबकि इसका बेनिफिट हमें एक साल से ज्यादा मिलता है। अच्छा, अकाउंटिंग ट्रीटमेंट, आप कोई भी कैपिटल एक्सपेंडिचर करते हो, मैंने पहले कहा कि वो बैलेंस शीट में आता है, बैलेंस शीट में एसेट्स आए, जबकि कोई भी रेवेन्यू एक्सपेंडिचर करोगे तो फिर वो कहां पर आएगा, ट्रेडिंग पीएल में आएगा, राइट। ट्रेडिंग पीएल में डेबिट साइड आएगा, राइट। फिर नेचर ऑफ Accounts, नॉर्मली जो आपके कैपिटल एक्सपेंडिचर्स होते हैं वो रियल अकाउंट के नेचर के होते हैं। कैसे होते हैं याद है? तीन Accounts, पर्सनल, रियल, नॉमिनल। तो आपका जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है उसका नेचर क्या हुआ? रियल अकाउंट। बात समझ में आ रहा है कि नहीं? और जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर उसका नेचर क्या होगा? Nominal account, right. Presentation, it is shown in the balance sheet capital expenditure, जबकि रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कहां पर दिखाया जाता है? ट्रेडिंग पीएल में। एग्जांपल्स कुछ आपको बता दिया है, यहां पर देखिए, कोई डाउट तो फिर बताइए। अच्छा, इसके अंदर में ना आपको एक और एक्सपेंडिचर बताया, वो एक्सपेंडिचर क्या है? डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। ये डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या होता है? डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर्स वो एक्सपेंडिचर्स होते हैं जिनमें रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की भी खासियत होती है और कैपिटल एक्सपेंडिचर की भी खासियत होती है। जस्ट लाइक रेवेन्यू एक्सपेंडिचर ये लोग रिकरिंग होते हैं, मतलब हर साल किए जाते हैं। And just like capital expenditure इनका जो बेनिफिट है हमें, benefit is derived in more than one year, capital expenditure. तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर क्या हुआ? रिकरिंग हुआ, हर साल होने वाला खर्चा हुआ। जबकि कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या हुआ? ऐसा एक्सपेंडिचर जिसका बेनिफिट, मतलब समझ रहे नहीं समझ रही हैं? तो डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में क्या होता है स्टूडेंट्स? डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में दोनों की खासियत आ जाती है। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की तरह ऐसा नहीं कि आप उसको एक ही बार करेंगे, आप उसको हर साल इनकर करेंगे, मगर उसका बेनिफिट आपको एक साल में नहीं मिलेगा, एक साल से ज्यादा मिलेगा। जैसे advertisement is a classic example, आप एडवर्टाइजमेंट हर साल करते हैं और एडवर्टाइजमेंट्स का बेनिफिट जो आप कस्टमर्स उससे एक्वायर करते हैं, क्या वो आपसे एक ही बार सामान खरीदते हैं? वो कई साल तक आपसे हो सकता है सामान खरीदते हैं। अगर आपकी सर्विसेज अच्छी तो फिर कई साल तक सामान खरीदेंगे, राइट। तो ये खर्चे कैसे हुए? एडवर्टाइजमेंट कैसा खर्चा हुआ हमारा? Deferred revenue expenditure. एडवर्टाइजमेंट के अलावा कोई ऐसा क्लासिक एग्जांपल मेरे दिमाग में नहीं, एक बार देखते हैं एडवर्टाइजमेंट के अलावा कोई और क्लासिक एग्जांपल हो तो। पेटेंट, अ, एक एसेट हुआ, बेसिकली पेटेंट को भी कहा जा सकता है, बट, अ, एडवर्टाइजमेंट ही मेरे हिसाब से बेस्ट एग्जांपल है, ठीक है। Deferred revenue expenditure is that expenditure for which payment has been made for a liability incurred but is carried forward for अच्छा, इसमें ना definition is not given properly over here, so इसको भी एक्सप्लेन कर दिया बस खाली यहाँ पर। So if you all want you can write it down, what is deferred revenue expenditure. If you all want you can write it down, what is deferred revenue expenditure. Deferred revenue expenditure क्या होता है students? Those expenditure which are incurred each year, those expenditures which are incurred each year, sorry every year, each year नहीं, those expenditure which are incurred every year, comma, but benefit is derived, but benefit is derived of such an expenditure, but benefit is derived of such an expenditure in more than one year. समझ में आ रहा है? तो ऐसे एक्सपेंडिचर का बेनिफिट हमें एक साल में डिराइव नहीं होता है, एक साल से ज्यादा में डिराइव होता है। ये क्या कहलाता है हमारा? Deferred revenue expenditure. तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हम लोग को पता है क्या होता है, हर साल इनकर होने वाला एक्सपेंडिचर होता है। कैपिटल एक्सपेंडिचर की इसमें क्या खासियत होती है, फिर से रिपीट कर रहा हूँ, एक साल से ज्यादा उसका बेनिफिट मिलता है। तो डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में दोनों खासियत हो जाती है, लाइक रेवेन्यू एक्सपेंडिचर हर साल इनकर होगा and like capital expenditure benefit इसका डिराइव होता है more than 1 year, normally 3 to 5 years. आमतौर पर कितने सालों तक मिलता है? नॉर्मली 3 टू 5 इयर्स तक इसका आपको बेनिफिट मिलता है। This is deferred revenue expenditure. तो स्टूडेंट्स याद होगा आप लोग को, हम लोगों ने पढ़ा था कि एक्सपेंडिचर और रिसिप्ट। तो एक्सपेंडिचर हमारे बेसिकली दो टाइप के, रेवेन्यू और कैपिटल। उसमें एक और बना दिया गया डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। अब रिसिप्ट आपके दो टाइप के, एक रेवेन्यू रिसिप्ट और एक रेवेन्यू रिसिप्ट क्या होता है, जो आपको day to day business operation से मिलता हो, जो आपको हर साल मिलता रहे, रेगुलरली मिलता रहे, वो क्या कहलाएगा आपका? जैसे गुड्स को सेल करके जो प्राइस है वो रेवेन्यू रिसिप्ट होगा, राइट। आपकी जो सर्विसेज है उससे कुछ पैसा मिला, रेवेन्यू रिसिप्ट। आपका कमीशन मिला आपको, रेवेन्यू रिसिप्ट। मगर अगर आपने किसी से लोन लिया, ध्यान सुनिएगा, आपने किसी से अगर लोन लिया तो क्या वो भी एक रिसिप्ट है? यस। रिसिप्ट का मतलब क्या हुआ? कोई भी ऐसी चीज जिससे आपको पैसा आए। आप लोन लेंगे तो आपका पैसा जाएगा या आएगा? आपका हमको बात की बड़ी चिंता है। आज की दुनिया में जियो, आज क्या हो रहा है जब तुमने लोन लिया तो क्या, क्या आपका लोन लेने के बाद में पैसा जाता है या आता है? आदमी फिर लोन भी लेता है, वो एक अलग आइटम है। हम सिर्फ यहां पर लोन की बात कर रहे हैं, उससे जुड़े हुए किसी और आइटम की बात नहीं कर रहे हैं। आप जब लोन ले रही हैं तब की बात करिए कि जब आपने लोन लिया तो फिर वो कैसा रिसिप्ट है, रेवेन्यू रिसिप्ट है, capital रिसिप्ट है। अब उस पर आप अगर प्रिंसिपल का रिपेमेंट करती हैं, इंटरेस्ट का रिपेमेंट करती हैं, वो कैसा, वो देखिए वो रिसिप्ट नहीं है पहले तो, वो तो एक तरीके से एक्सपेंडिचर हुआ, वो तो एक तरीके से पेमेंट हुआ। आई होप बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है। तो डोंट गो फॉर दैट। अभी हम किसकी बात कर रहे हैं, we are here talking about receipt. और आपको लोन मिला, it is a, it is a capital receipt. आप हर रोज थोड़ी ना लोन लेने जाते हो, once in a time, right. तो फिर वो कैसा रिसिप्ट हुआ, capital रिसिप्ट। तो देखिए ध्यान से, रेवेन्यू रिसिप्ट और capital रिसिप्ट यहां पर बहुत ही सिंपल है। आ, यस, capital रिसिप्ट्स के कुछ एग्जांपल्स आपको यहां पर बताएं। कोई बुक लेकर के आए मेरी तो फिर उसके लिए नोट करना इजी होगा, नहीं लेकर के आए तो फिर मैं इसको नोट करवा दे रहा हूं अलग से, आप लोग नोट कर लीजिए। रेंट आ रहा है, अब बताओ क्या रेंट आपको हर महीने आता रहेगा, कैसा रिसिप्ट हुआ? अब capital रिसिप्ट में क्या होगा, जैसे मैंने अपना लैपटॉप बेच दिया, उससे कुछ पैसा मिला, क्यों हर बार थोड़ी ना बेचेंगे, कैसा रिसिप्ट हुआ? बात समझ में आ रहा है कि नहीं? तो रिसिप्ट दो टाइप के होते हैं। देखिए, इन्वेस्टमेंट आपने किया, पैसा तो आया तो नहीं, तो इन्वेस्टमेंट आपने किया तो फिर वो एक्सपेंडिचर हुआ, और कैसा एक्सपेंडिचर हुआ, capital. मगर इन्वेस्टमेंट अगर आपने बेच दिया और बेच करके अगर पैसा आया, capital रिसिप्ट। बात समझ में आ रहा है कि नहीं? हाँ, लीज पर कुछ दिए, लीज का भी देखिए आपको ना जो रेंटल इनकम्स होती है, लीज में भी lease is also rental only, तो लीज का भी जो रेंटल इनकम होती है वो आपको हर साल आती रहती है, हर महीने आती रहती है, कुछ केसेस में साल भर में आती रहती है, but it is also what, revenue. वो भी कैसा हो गया आपका रेवेन्यू। समझ में आ रहा है कि नहीं? तो रिसिप्ट्स दो टाइप की, एक रेवेन्यू और एक capital. जो रेवेन्यू रिसिप्ट्स होती है वो आपकी कैसी रिसिप्ट होती है, Recurring in nature. Recurring का मतलब क्या हुआ? रेगुलर इन नेचर। बात समझ में आ रहा है कि नहीं? और ये आपका normal day to day business operation से आता है, जबकि capital क्या हुआ आपका? नॉन रिकरिंग इन नेचर। समझ में आ रहा है कि नहीं? ये आपका other than normal business activity से आता है। ठीक है। अच्छा, रेवेन्यू रिसिप्ट एक बार कोई बताएगा कहां पर आएगा हमारा रेवेन्यू रिसिप्ट, कहां पर आएगा? यस, ट्रेडिंग पीएल में, recorded in recorded in trading and PL. और ये कहां पर आता है इसका इंपैक्ट? इसका इंपैक्ट आता है बैलेंस शीट में। अब देखो, जैसे अगर लोन लिए हो तब तो लायबिलिटी साइड में आ गया, मगर अगर इस लैपटॉप को सेल किया तो फिर कहां पर आएगा? तो एसेट में से घट जाएगा। तो इंपैक्ट बैलेंस शीट में क्या आता है? या तो फिर आपकी लायबिलिटी बढ़ेगी या तो फिर आपका एसेट घटेगा। बात समझ में आ रहा है कि नहीं? आपकी लायबिलिटी या तो फिर बढ़ जाएगी, लोन लिया तो फिर क्या हो जाएगा? लायबिलिटी बढ़ जाएगी, क्योंकि लोन तो क्या है, लायबिलिटी। मगर अगर यही एसेट अगर बेच दिया गया तो फिर क्या हो जाएगा हमारा? हमारा एसेट की वैल्यू जो है वो घट जाएगी, वो कम हो जाएगी, तो फिर एसेट्स की वैल्यू आपकी डिक्रीज हो जाएगी, राइट? क्लियर है? तो फिर बोलिए, फिर आगे आ जाए।
तो मैंने इम्पैक्ट बस खाली बैलेंस शीट में लेकर के छोड़ दिया है। Students, that's it for this chapter. There are not much, but yes, we can do one thing. We can do one thing. Classify the following as, ये वाला, ये वाला करते हैं कुछ चीजें। Classify the following as capital revenue या डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, राइट? तो जैसे इसको करते हैं, परचेस ऑफ फर्नीचर पहले करते हैं। What is purchase of furniture? What is payment of salary? What is expenses paid for construction of building, right? Do you all know what is preliminary expenses? ये देखिए डेफर्ड रेवेन्यू का एक और एग्जांपल है, you were asking me, but ये पहले समझना पड़ेगा होता क्या है preliminary expenses. You all must have read it. आप लोगों ने कंपनी के बारे में अगर पढ़ा होगा तो फिर वहां पर पढ़ा होगा। प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस का मतलब होता है those expenses which are incurred on the incorporation of a company. किसी कंपनी को फॉर्म करने में बहुत सारे कागज पत्तर कागजात लगते हैं जिनको तैयार करने के लिए आपको उसका पेमेंट करना पड़ता है, खर्चे करने पड़ते हैं, एंड वो सारे के सारे खर्चे क्लासिफाइड होते हैं किस हेड, कैसे वो सारे के सारे खर्चे होते हैं आपके प्रिलिमिनरी एक्सपेंसेस के रूप में, राइट। कंस्ट्रक्शन नहीं, कंपनी के फॉर्मेशन में। जब भी ये कंपनी नहीं बनती है तो उसको बनाने में बहुत सारा कागज पत्तर लगता है, बहुत सारे लीगैलिटीज लगते हैं, इन सिंपल वर्ड कहें तो फिर, राइट। उन लीगैलिटीज को पूरा करने में बहुत सारा खर्चा होता है। जैसे एक एग्जाम्पल कि एक कंपनी बन रही है और कंपनी मार्केट से पैसा भी उठाना चाहती है, राइट, तो वो अपना शेयर्स लेकर के आ रही है मार्केट में। जैसे अभी किसी कंपनी का आप लोगों ने सुना होगा, अदानी का सुना होगा, अदानी एंटरप्राइजेस अपना जो है एफपीओ लेकर के आई थी। सब एक टेक्निकल टर्म्स है, I am not going into detail of that, but वो मार्केट से पैसा लेकर के आना चाहती, अपने बिजनेस को बढ़ाना चाहती थी। उसके लिए वो जो एफपीओ लेकर के आए थे ना स्टूडेंट्स, उस पर भी उसने बहुत सारा खर्चा किया था। बात समझ रहे नहीं आप लोग? वो जो खर्चा है जो किसी भी बिजनेस को इनकॉर्पोरेट करने के लिए, स्टार्ट करने के लिए या उसको बढ़ाने के लिए लगता है, that is called as what, right. और ये खर्चा अगेन एक डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के रूप में क्लासिफाइड होता है, राइट।